हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to another game play video. जैसा कि आप सभी को पता है भाई, Indian Bike Driving 3D बहुत ही बढ़िया गेम है। इसका जो अपडेट है वो अभी जल्दी ही आया था और अपडेट के बाद यहाँ पर इसके नए नए Cheat codes भी आ चुके हैं, तो मैं वो आपको इस वाली वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। और एक RGS tool है भाई, उसको भी कैसे यूज़ करते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ पूरा डिटेल में। तो चलो भाई शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि RGS tool कैसे आप यूज़ करोगे। और भाई शुरुआत हम करेंगे उसकी अपने इस घर से ही। तो सबसे पहले आपको मोबाइल निकाल लेना है, RGS tool open करना है। और यहाँ पर भाई देखो, आप इस हाउस का कलर चेंज कर सकते हो RGS tool से। आपको करना क्या होगा, बस RGS tool पर कुछ लिखना होगा। तो अभी आपको बताते हैं। सबसे पहले मोबाइल निकालना है, RGS tool open करना है, इसमें लिखना है हाउस कलर। हाउस की स्पेलिंग आप लोग देख लीजिए, कलर में सी ओ एल ओ आर लिखेंगे, एल ओ you are नहीं। और उसके बाद रेड लिखोगे, ओके करोगे तो रेड हो जाएगा। देखो भाई कितना गजब भाई, देखो क्या ही बढ़िया लग रहा है। आप चाहे जो कलर मन करे वो कर दो भाई, ब्लू कर लो और मन करे तो आरजीबी कलर भी कर सकते हो। अभी आपको करके दिखाता हूँ। देखो हाउस कलर आरजीबी आपको लिखना है, बस हाउस कलर और उसके बाद लिखना है आरजीबी और उसके बाद आपको करना है टिक मार्क पे क्लिक। और भाई देखो क्या ही बढ़िया लग रहा है यार, अपना घर देखो एकदम टोटल आरजीबी कलर हो गया भाई, क्या ही बवाल लग रहा है देखने में। और भाई इससे बहुत ही चीज़ें आप लोग कर सकते हो। ये तो अभी अपने घर की बात हो गई भाई, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका भाई आप कलर भी चेंज कर सकते हो और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। जैसे ही आप घर के अंदर आओगे तो घर के अंदर मैं आपको बता दूं भाई, देखो यहाँ पर तो ऐसा कुछ देखने को है नहीं। यहाँ पर यहाँ पर भाई ये फ़ैन ऑन है, इसको आप लोग ऑफ कर सकते हो, जिसके लिए कोई स्विच नहीं है। RGS tool में लिखना है बस फ़ैन ऑफ। जैसे ही फ़ैन, उसके बाद लिखोगे off, O double F off, वैसे ही ये फ़ैन हो जाएगा ऑफ। और फिर से ऑन करना है तो आपको लिखना पड़ेगा फ़ैन ऑन। बस यहाँ कुछ नहीं करना, बस लिखना है फ़ैन और O N on, fan on. जैसे ही आप लोग भाई इसको जो है लिखोगे वैसे ही यहाँ पर ये फ़ैन चलने लगेगा दोबारा से। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो भाई अपने घर में ऊपर की ओर, ऊपर जैसे ही आप लोग चढ़ेंगे, ये नए वाला घर है, इसके ऊपर की ओर भाई देखो ऊपर की ओर यहाँ पर पूरा जिम एरिया है। और सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ ऊपर थोड़ा ऊपर और जाओगे तो यहाँ पर भी जिम का एरिया है पूरा टोटल, आप लोग जिम कर सकते हो। पर अभी आप जिम यूज़ नहीं कर पाओगे क्योंकि भाई इसका जो ऑप्शन है अभी वो ऐड नहीं हुआ है। मैं भी आने वाले अपडेट्स में ये ऐड कर दिया जाए, पर अभी आप लोग जिम का यूज़ नहीं कर सकते हो, पर बहुत जल्द करने लगोगे, उसका भी चीट कोड आ जाएगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। अभी आगे यहाँ पर आपको RGS tool का और भी यहाँ पर यूज़ मैं बता देता हूँ एक और। जैसे कि यहाँ पर आप कहीं पर भी चले जाओ, घर के बाहर निकल के कहीं पर भी चले जाओ, और बस आपको RGS tool से क्या लिखना है, वहाँ पर लिखना है सेव। सेव जैसे ही आप लोग लिखोगे उसके बाद भाई आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। देखो जैसे ही आप राइट क्लिक करोगे, देखो आपका गेम सेव हो चुका है, यहीं पर सेव हुआ है। और इसके बाद भाई ये मतलब वर्क कैसे करता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। दोबारा जब आप लोग कभी भी गेम ओपन करोगे सेव करने के बाद, तो देखो जैसे ही गेम ओपन हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना, अपना RGS tool निकालना है और यहाँ पर लिखना है load, L O A D, load. जैसे ही लिखकर आप क्लिक करोगे तो जहाँ पर आपने गेम को सेव किया है आप वहीं पर पहुँच जाओगे, डायरेक्ट टेलीपोर्ट हो जाओगे। देखो यहीं पर मैंने गेम सेव किया था, यहीं पर हम लोग पहुँच चुके हैं। और इसके बाद एक यूज इसका और है, जैसे कि अपना पुलिस स्टेशन है, लास्ट टाइम ही अपडेट में ये ऐड हुआ है, तो अभी आगे आने वाले अपडेट्स में यहाँ पर पुलिस लोग भी ऐड होंगे और यहाँ पर जो है अपने प्रिजनर्स यानी कि कैदी भी ऐड होंगे। और भाई वो अपडेट बहुत जल्द आने वाला है, इसी मंथ के लास्ट तक आ जाएगा। तो RGS Tool से आपको क्या करना है, आपको इस लॉकअप के अंदर जाना है। भाई इसके अंदर आप लोग जा सकते हो RGS Tool की मदद से। आपको क्या लिखना है, यहाँ पर लिखना है गो इनटू जेल, केवल लिखना है यहाँ पर गो इनटू जेल, बस इतना लिखकर आपको जो है क्लिक करना है और उसके बाद आप लोग पहुंच जाओगे जेल के अंदर। देखो जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा वैसे ही यहाँ पर मैं पहुंच जाऊंगा जेल के अंदर। देखो भाई मैं पहुंच चुका हूं अभी फाइनली जेल के अंदर। देखो भाई यहाँ पर लॉकअप के अंदर हम लोग आ चुके हैं और अभी ऐसे आसानी से बाहर नहीं निकल सकते क्योंकि भाई गेट ये ओपन होता नहीं है। आपको बाहर निकलना है तो फिर से RGS Tool का यूज़ करना होगा, तो मैं वो भी आपको बताऊंगा कि कैसे आप बाहर निकलोगे। उसके लिए आपको भाई मोबाइल निकालना है अपना और उसमें RGS Tool ओपन कर लेना है। RGS Tool ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है कम, यहाँ पर लिखना है कम, कम मतलब आओ, out, come out from jail, बस कम आउट फ्रॉम जेल इतना लिख दोगे तो बस तुरंत ही आपका कैरेक्टर जो है वो बाहर आ जाएगा फटाक से, बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी। चलो इस पर क्लिक करते हैं और भाई देखो हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पर बाहर, जेल के बाहर आप लोग यहाँ पर आ चुके हो। तो अभी ना ऐसे बहुत सारे यूजेस हैं भाई RGS Tool के, बताने बैठूंगा ना भाई तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, पर ये इतना कुछ यूज़ था, आप इसको जान लो। आगे आने वाले अपडेट्स में फिर मैं आपको बताऊंगा। अभी बारी है भाई अपने Cheat codes की, तो आपको सबसे पहले मैं चीट कोड बताऊंगा, बाइक्स के चीट कोड, ऑल बाइक्स के चीट कोड। सबसे पहले आपको क्या करना है, चार बार जीरो, इससे आ जाएगी होंडा प्लेजर। उसके बाद आपको यहाँ पर डायल करना है ट्रिपल सिक्स, ट्रिपल सिक्स से आएगी बनेली टी एन टी बाइक। उसके बाद देखो भाई यहाँ पर बनेली टी एन टी आ गई। इसके बाद आपको टाइप करना है ट्रिपल सेवन, ट्रिपल सेवन से आ जाएगी डुकाटी डेवियल। इसके बाद आपको यहाँ पर डायल करना है ट्रिपल एट, जैसे ही आप करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर यामाहा एफ जेड टेन देखने को मिल जाएगी। और उसके बाद आपको यहाँ पर ट्रिपल नाइन डायल करना है, जिसको भाई डायल करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी एक यामाहा वी मैक्स। इसके बाद भाई आपको डायल करना है फोर हंड्रेड चार और दो बार जीरो, इसको डायल करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगी जेड एक्स टेन आर। भाई बहुत ही ज़्यादा महंगी गाड़ी है ये वाली। तो भाई देखो इतनी गाड़ियां आ गई है। इसके बाद अभी आपको डायल करना है double zero one, double zero one five, double zero one five से आ जाएगी यामाहा आर वन फाइव। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डायल करना है जो अगले बाइक का कोड है वो है फोर बार वन, यानी कि चार बार एक, जो कि बाइक नहीं असल में है एक साइकिल। और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डायल करना है भाई अगले बाइक का जो कोड है वो है भाई double one nine zero, double one nine zero. जैसे ही आप लोग यहाँ पर टाइप करोगे आ जाएगी के टी एम ग्यारह सौ नब्बे। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डायल करना है one two one zero, one two one zero से फिर से एक के टी एम आ जाएगी जो कि दूसरा मॉडल है।
इसके बाद भाई देखो इतनी सारी गाड़ियाँ हो गई, अभी और भी है भाई, सब्र रखो थोड़ा। इसके बाद जो चीट कोड है वो है भाई ग्यारह, ओ सॉरी बारह ग्यारह, बारह ग्यारह से आ जाएगी यहाँ पर एक पल्सर। और इसके बाद भाई जो नेक्स्ट चीट कोड है वो है भाई चार बार दो, चार बार दो आप लोग डायल करोगे तो एक ए टी वी बाइक आ जाएगी। एक मिनट भाई, ये तो अपने पल्सर के ऊपर गिर गई। ओ चलो ठीक है भाई, उसके बगल में ही जस्ट I है, पल्सर को गिराया नहीं इसने, तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं हुई। तो चलो इसके बाद आपको एक कोड डायल करना है जो कि है भाई निंजा कावासाकी एच टू आर का, और वो कोड है थ्री थाउजेंड। थ्री थाउजेंड जैसे ही आप लोग डायल करोगे, चलो मैं आपको डायल करके दिखाता हूँ। देखो जैसे ही आप लोग थ्री थाउजेंड डायल करोगे यहाँ पर आ जाएगी भाई कावासाकी निंजा एच टू आर. काफ़ी महंगी बाइक है भाई ये, बहुत ही ज़्यादा। और इसके बाद हमें डायल करना है, एक मिनट नहीं भाई, चार बार दो तो हो चुका है शायद ना, हाँ ए टी वी का वो कोड है वो हो चुका है। इसके बाद हमें जो डायल करना है वो है कोड अपना बहुत ही एक तगड़ी बाइक है जो कि है चालीस पचास अपाची। भाई अपाची आपको पता ही होगा भाई, ज़्यादातर लोगों की फेवरेट बाइक होती है ये गाँव में, तो ये अपाची है भाई। इसके बाद आप लोगों को डायल करना है four two one five, four two one five जैसे ही आप डायल करोगे यहाँ पर आ जाएगी ड्यूक, के टी एम की भाई ड्यूक आ जाएगी यहाँ पर। देखो इतनी सारी बाइक्स है भाई यहाँ पर, और भाई काफ़ी ज़्यादा बाइक्स है। एक मिनट भाई, इसको क्या हुआ, सस्ते नशे करके क्यों चल रहा है भाई साहब? ये अपना कैरेक्टर भी ना काफ़ी ज़्यादा ही सस्ते नशे करता है, पता नहीं कौन सा भाई गत्ता फूकता है ये। तो चलो अभी और बाइक्स है, ऐसा नहीं है भाई ये ख़त्म हो गया, अभी काफ़ी बाइक्स है यहाँ पर। तो इसके बाद आप लोगों को डायल कर लेना है यहाँ पर फोर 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 फोर, चार बार फोर, और इससे आपको देखने को मिल जाएगी एक कोबरा बाइक, कोबरा बाइक जो कि फ्री फायर गेम से ली गई है। इसके बाद six zero two one, six zero two one से आ जाएगी एक सुपर स्प्लेंडर भाई, सुपर स्प्लेंडर। उसके बाद आपको पाँच हज़ार डायल करना है, पाँच हज़ार डायल करने से आपको मिल जाएगी एक यहाँ पर पल्सर आर एस टू हंड्रेड। उसके बाद भाई आपको छः हज़ार डायल करना है, जिससे आपको भाई एक ट्रॉन बाइक देखने को मिलेगी, ट्रॉन बाइक। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डायल करना है सेवन थाउजेंड, और सेवन थाउजेंड जैसे ही आप डाउनलोड करोगे आपको यहाँ पर एक हायाबुसा देखने को मिल जाएगी भाई। और इसके बाद बारी आती है नौ हज़ार, नौ हज़ार से आपको एक देखने को मिल जाएगी सुपर स्प्लेंडर, वो सॉरी स्प्लेंडर प्लस हीरो वाली जो होती है नहीं भाई, इसका आजकल बहुत क्रेज चल रहा है। उसके बाद आपको चार बार नौ डायल कर लेना है। इसके बाद आप लोगों को डायल कर देना है भाई चार बार नौ, जिससे आपको देखने को मिल जाएगी बुलेट रॉयल एनफील्ड। और इसके बाद आपको भाई चार बार आठ डायल करना है, चार बार आठ डायल करेंगे भाई तो आप लोगों को के टी एम ड्यूक बारह सौ नब्बे देखने को मिल जाएगी। इसके बाद भाई चार बार सात डायल करना है तो आपको देखने को मिल जाएगी एक ड्यूक टू हंड्रेड। ड्यूक की तीन मॉडल है अपने इस गेम में। और भाई इसके बाद बात करें तो एक और बाइक बचती है जो कि है अपनी भाई घोस्ट राइडर वाली बाइक। एक मिनट भाई, ये अपना कैरेक्टर फिर से कैसे टपक गया भाई नीचे। हाँ तो मैं बात कर रहा था यार घोस्ट राइडर बाइक की। घोस्ट राइडर बाइक यहाँ पर मंगवा दूंगा ना भाई तो सारी बाइक जो है वो उड़ जाएंगी, क्योंकि वो जलती ही रहती है। तो घोस्ट राइडर बाइक जो है वो थोड़ा हम लोग ना साइड में मंगवाएंगे, जिससे कि भाई और ज़्यादा अपनी गाड़ियों को ना प्रॉब्लम ना हो उससे। तो घोस्ट राइडर बाइक का जो चीट कोड है वो है भाई फाइव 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 फाइव।
चार बार पाँच आप लोग डायल करोगे तो यहाँ पर एक घोस्ट राइडर बाइक आ जाएगी जिसमें हमेशा आग ही जलती रहती है। और इसको किसी और गाड़ी के बगल ना स्पॉन कर देना भाई, नहीं सारी गाड़ियाँ जल कर तबाह हो जाएगी, दग जाएगी। अभी तो इतनी बाइक्स की चीट कोड मैंने आपको बता दी है, अभी बारी आती है कार्स के चीट कोड की। और भाई बहुत सारी बाइक्स हैं और बहुत सारी कार्स भी हैं और उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें भाई इस गेम में। तो चलो मैं सबसे पहले आप लोगों को भाई कार का चीट कोड बताना शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डायल कर देना है थ्री हंड्रेड। जैसे ही आप थ्री हंड्रेड डायल करोगे ना तो आपको एक बहुत ही बेहतरीन कार टार्जन कार देखने को मिलेगी भाई। और ये अपनी बाइक्स के ऊपर स्पॉन हो गई है यार, थोड़ा पीछे होकर करना पड़ेगा। हाँ तो भाई ये टार्जन कार आ चुकी है फोर हंड्रेड सॉरी थ्री हंड्रेड से। और इसके बाद आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ और बहुत ज़्यादा कार्स के चीट कोड। देखो अगली जो कार है वो है भाई अपनी स्कॉर्पियो, और स्कॉर्पियो के लिए भाई थ्री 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 तीन बार जैसे ही आप भाई थ्री डायल करेंगे वैसे ही आपको यहाँ पर स्कॉर्पियो क्लासिक देखने को मिल जाएगी भाई, क्लासिक स्कॉर्पियो क्लासिक। और ये हवा में उड़ी हुई थी, अच्छा हमारे ऊपर थी। और इसके बाद भाई यहाँ पर जो अगला कोड है वो है तीन बार चार, यानी कि फोर फोर फोर। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे मतलब डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर एक S eleven Scorpio S eleven देखने को मिलेगी। उसके बाद फाइव हंड्रेड डायल करोगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी एक ब्रांड न्यू ऑडी। और उसके बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पर भाई सेवन हंड्रेड सेवन हंड्रेड जैसे ही डायल करोगे यहाँ पर भाई आपको अपनी अगली कार लैम्बोर्गिनी we to देखने को मिल जाएगी भाई, एकदम बेहतरीन कार है। इसके बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पर एट हंड्रेड डायल करोगे आपको देखने को मिलेगी भाई एक बढ़िया बुगाटी we to. उसके बाद भाई जैसे ही आप लोग नाइन हंड्रेड डायल करोगे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी Koenigsegg, the fastest car in the world, Koenigsegg Jesko. और उसके बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पर अगला चीट कोड जो कि है एक हज़ार वो डायल करोगे तो आपको यहाँ पर भाई एक देखने को मिलेगी फॉर्चूनर। और ये तो फॉर्चूनर है, अभी फॉर्चूनर लीजेंडर का भी कोड मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो ये फॉर्चूनर है और फॉर्चूनर लीजेंडर का जो कोड है वो है एक हज़ार एक, यानी कि फॉर्चूनर से एक ज़्यादा। फॉर्चूनर का एक हज़ार है, लीजेंडर का है एक हज़ार एक। देखो भाई लीजेंडर आ चुकी है यहाँ पर। और इतना ही नहीं भाई, ये तो अभी समझ लो ट्रेलर है, अभी बहुत सारी यहाँ पर कार्स हैं जिसका कोड मुझे आप लोगों को बताना है। तो बस वीडियो को देखते जाओ और भाई कोड पता करते जाओ एक के बाद एक। और अभी तो यहाँ पर आपको बोलेरो भी देखने को मिलेगी और बहुत सारी गाड़ियाँ हैं भाई, बहुत सारी बढ़िया बढ़िया भी लैम्बोर्गिनी की एक और कार है और यहाँ पर भी पोर्शे भी देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले भाई जैसे ही आप लोग चार हज़ार डायल करोगे यहाँ पर आ जाएगी एक पोर्शे, पोर्शे आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर डायल करना है दो हज़ार। जैसे ही आप दो हज़ार डायल करोगे वैसे ही यहाँ पर आ जाएगी एक रोल्स रॉयस से, काफ़ी ज़्यादा लग्जरी कार होती है। और उसके बाद जैसे ही आप लोग भाई बीस बीस यानी कि टू ज़ीरो टू ज़ीरो डायल करोगे वैसे ही आ जाएगी यहाँ पर एक एंडेवर। एंडेवर भाई इसका रौला काफ़ी ज़्यादा चल रहा है आजकल भाई, जिधर देखो उधर भाई एंडेवर ट्रेंडिंग में चल रही है। अब भाई सारी गाड़ियाँ गई हैं तो बात कर लेते हैं टोयोटा सुप्रा की। भाई सुप्रा डबल टू डबल फोर जैसे ही आप डाउनलोड करोगे सॉरी डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी एक Toyota Supra M K five, M K five Supra M K five. उसके बाद जैसे ही आप तीन चार बार तीन डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर एक और लैम्बोर्गिनी देखने को मिल जाएगी।
और इसके अलावा जैसे ही आप लोग three one double zero dial करोगे वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर एक और कार जो कि है अपनी बोलेरो भाई वो देखने को मिल जाएगी, देसी कार। और उसके बाद आपको यहाँ पर भाई तीन बार नहीं चार बार छः डायल करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक रेंज रोवर। देखो भाई रेंज रोवर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कार है। और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी अगली जो है वो मस्टैंग है eight one two three, eight one two three से आपको देखने को मिलेगी भाई मस्टैंग। भाई एकदम बेहतरीन कार है, एकदम powerful speed sport car. Double nine double one से आ जाएगी आपके पास। एक ब्रांड न्यू फरारी भाई, फरारी डबल नाइन डबल वन से। और उसके बाद जो अगला चीट कोड है वो है आप लोगों के लिए, वो है थार का। थार का चीट कोड नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो। जैसे ही आप लोग नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो डायल करोगे वैसे ही आपको एक यहाँ पर मॉडिफाइड थार देखने को मिल जाएगी भाई, एकदम बेहतरीन मॉडिफाइड थार आप लोग देख सकते हो। इसको मॉडिफाई करवाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। इसके बाद भाई यहाँ पर आपको ना दो और गाड़ियों की मैं चीट कोड बताऊंगा, उसके बाद कार्स का पूरा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रक्स की, जेसीबी की, हेलीकॉप्टर की, जेट पैक की, ये सारे चीट कोड मैं बताने वाला हूँ। तो भाई अगला जो चीट कोड है, मतलब जो अगली कार है उसका चीट कोड है हंड्रेड। हंड्रेड जैसे आप डायल करोगे वैसे यहाँ पर आपको एक पुलिस की कार देखने को मिलेगी। और जैसे वन हंड्रेड वन डायल करोगे वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर एक पुलिस की एसयूवी देखने को मिलेगी एकदम बेहतरीन तरीके से। तो भाई ये रही इतनी सारी अपने गेम में जो कार्स हैं उनके चीट कोड इतने ही हैं। और आगे आने वाले अपडेट्स में भाई यहाँ पर और भी कार्स आने वाली है। तो इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी और भी चीट कोड, जैसे कि जेसीबी बचा है, टैंक बचा है, डायनासोर, एक हॉर्स होता है, एक भाई डॉग होता है अपने में, जेट पैक है, और भाई यहाँ पर ट्रक्स भी हैं, फायर ट्रक भी है। तो चलो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक फायर ट्रक का चीट कोड बता देता हूँ। फायर ट्रक का चीट कोड है सिक्स जीरो सिक्स। तो जैसे ही आप लोग भाई सिक्स जीरो सिक्स डायल करोगे, देखो वैसे ही आपको यहाँ पर एक फायर ट्रक देखने को मिलेगा। चलो डायल करके दिखाता हूँ आपको, सिक्स जीरो सिक्स। वैसे ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक फायर ट्रक। भाई देखो फायर ट्रक आ चुका है यहाँ पर। और इसके बाद भाई आपको एक ट्रक दिखाएंगे जो कि काफ़ी बड़ी है भाई, और जिसके पीछे एक बहुत बड़ी ट्रॉली लगी है। उसका चीट कोड क्या है भाई? उसका चीट कोड है ज़ीरो वन टू वन टू। जैसे ही आप zero one two one two dial करोगे यहाँ पर आपको एक ट्रक देखने को मिल जाएगा भाई, वो भी विथ ट्रॉली। भाई बहुत बड़ा उसका पीछे का जो होता है ना ट्रॉली, भाई बहुत ज़्यादा बड़ी होती है। देख लो आप लोगों को दिखाता हूँ एक मिनट पीछे मुड़ के देखो भाई, पूरी बाइक वाइक के ऊपर आ गई है अपनी ट्रक। और भाई इसके बाद बारी आती है अपने टैंक की। तो भाई अपने में एक मिलिट्री टैंक भी है, तो उसका भी चीट कोड मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उसका चीट कोड क्या है? उसका चीट कोड है सिक्स ज़ीरो फोर ज़ीरो, तो सॉरी फोर ज़ीरो सिक्स ज़ीरो है।
तो मैं उल्टा बोल दिया था। हाँ, तो 4060 जैसे ही आप डायल करोगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक बढ़िया मिलिट्री ट्रक। और इसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर का है एट थाउजेंड, एट थाउजेंड से यहाँ पर हेलीकॉप्टर आ जाएगी एकदम बढ़िया तरीके वाली, बस उसमें गेट नहीं लगा हुआ है। तो भाई इसके बाद कुछ एनिमल्स हैं अपने गेम में, उनका चीट कोड मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर अपना हॉर्स है, हॉर्स का जो चीट कोड है वह है टू हंड्रेड। टू हंड्रेड जैसे आप डायल करोगे वैसे ही आपको पास आ जाएगा एक हॉर्स। और इसके बाद जैसे ही आप लोग भाई सिक्स हंड्रेड, ओ सॉरी सिक्स हो गया, सिक्स हंड्रेड जैसे ही आप डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर एक डॉग देखने को मिलेगा भाई, डॉग, डॉग जो कि मतलब आपका पेट होने वाला है, ऑब्वियस सी बात है। हाँ, तो यहाँ पर ये डॉग आ चुका है। बाकी घोड़े के ऊपर आप चढ़ सकते हो, डॉग के ऊपर नहीं चढ़ सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पर अपने गेम में एक डायनासोर भी है, डायनासोर, तो वो भी हम जो है स्पॉन करवा सकते हैं। और उसका जो कोड है वो है five zero five zero, five zero five zero से यहाँ पर एक डायनासोर आएगा, इसके ऊपर भी आप बैठकर सवारी कर सकते हो। तो ये तो इतना चीज़ हो गया। इसके बाद यहाँ पर आपको ना कुछ और चीज़ों का चीट कोड मैं बता देता हूँ, जैसे कि भाई जेट पैक, अपने गेम में जेट पैक भी है तो इसका भी चीट कोड मैं आपको बताता हूँ। तो जो पहला चीट कोड है बड़ा वाला जेट पैक का, बड़े वाले जेट पैक का है थ्री टू ज़ीरो, तीन सौ बीस, तो इससे भाई बड़ा जेट पैक देखने को मिलेगा आपको। और उसके बाद यहाँ पर थ्री थ्री ज़ीरो यानी कि तीन सौ तीस जैसे ही आप डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर एक छोटू सा जेट पैक देखने को मिलेगा। देखो थ्री थ्री ज़ीरो से आपको एक छोटू सा जेट पैक देखने को मिल गया। तो भाई ये दो जेट पैक है अपने गेम में और इसे पहनकर आप लोग भाई आसमान की सैर भी कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से बढ़िया एक्सपीरियंस कर सकते हो। तो इसके बाद बात करें भाई तो जो अभी लास्ट अपडेट में ऐड हुई है अपनी जेसीबी, उसका भी चीट कोड मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो चलो जेसीबी का चीट कोड है double six double seven double six double seven, जैसे ही आप डायल करोगे वैसे यहाँ पर एक जेसीबी देखने को मिल जाएगी भाई। और इसको आप चला भी सकते हो, इससे भाई बुलडोजर की तरह यूज़ करके दूसरों का घर भी गिरा सकते हो या दूसरों की गाड़ियों को भी पचका सकते हो। तो ये तो हो गई भाई जेसीबी की चीट कोड। और इसके बाद बात करें भाई तो कुछ और चीट कोड है, जैसे कि यहाँ पर है ज़ीरो, जैसे ही आप एक बार ज़ीरो डायल करोगे वैसे ही यहाँ पर आपको भाई कुछ fuel tank sorry gas tank देखने को मिल जाएगा। उसके बाद डबल ज़ीरो से आपको एक फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पर one two three four five ये डायल करोगे तो यहाँ पर आपको भाई कुछ एनपीसी जो है उनकी संख्या बढ़ जाएगी, जो यहाँ पर लोग टहलते रहते हैं उनकी संख्या यहाँ पर बढ़ जाएगी। और इनको आप लोग भाई यहाँ पर बम से उड़ा भी सकते हो। बाकी यहाँ पर अगर बात करें दूसरा वाला तो भाई यहाँ पर आप लोग five four three two one जैसे डायल करोगे तो यहाँ पर जो कार्स होती हैं ना इनकी संख्या बढ़ जाएगी, मतलब व्हीकल्स जो चलते रहते हैं उनकी संख्या बढ़ जाएगी, वो और ज़्यादा स्पॉन हो जाएंगे और उनको आप लोग भाई यहाँ पर उड़ा भी सकते हो। और इसके अलावा अगर बात करें और चीट कोड की तो भाई इसके बाद आप लोग यहाँ पर लगा सकते हो एक और बेहतरीन चीट कोड जो है नाइन वन टू नाइन, जो कि है इनफाइनाइट हेल्थ का, मतलब इसको लगाने के बाद आप मरोगे ही नहीं।
चाहे जो हो जाए भाई, आप चाहे जितने ऊपर बिल्डिंग से कूद जाओ। उसके बाद जो नेक्स्ट अपना चीट कोड है वो वन टू वन फाइव है। ये है भाई अपना सुपर जंप, इससे आप सुपर जंप कर सकते हो। देखो ये इतनी तगड़ी जंप भाई, इतनी तगड़ी जंप कि अपना कैरेक्टर जो है नीचे गिरेगा तो उसकी चटनी बन जाएगी, पर उसको कुछ होगा नहीं क्योंकि हम लोगों ने भाई इनफाइनाइट हेल्थ का चीट कोड डाल रखा है ऑलरेडी। और इसके बाद बात करें तो बारह सोलह, बारह सोलह से भाई अल्ट्रा सुपर जंप होगी। बारह पंद्रह से सुपर जंप, बारह सोलह से अल्ट्रा सुपर जंप होती है। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ भाई, देखो अभी यहाँ पर अपना कैरेक्टर जंप करेगा। रुक जाओ भाई, कर क्यों नहीं रहा है? अबे चीट कोड तो मैंने डाला है। तो भाई ये देखो, हाँ मतलब अल्ट्रा तो नहीं हुआ, पर हाँ यार होता है, अभी नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों वर्क नहीं कर रहा है, पर यही चीट कोड है उसका बारह सोलह। और इसके बाद अगर बात करें भाई तो अगला जो चीट कोड है उससे आप लोग क्या कर सकते हो, तो उससे आप लोग देखो स्लो मोशन कर सकते हो, डबल वन वन टू। जैसे ही आप लोग एक बार डायल करोगे तो थोड़ा स्लो हो जाएगा आपका कैरेक्टर, मतलब स्लो चलने लगेगा। उसके बाद जैसे ही आप दोबारा डायल करोगे तो थोड़ा और स्लो हो जाएगा, और जैसे ही तीसरी बार डायल करोगे तो भाई और भी ज़्यादा स्लो मोशन में चलने लगेगा। और जैसे ही आप लोग भाई चौथी बार double one one two dial करोगे यानी कि ग्यारह बारह, वैसे ही आप लोगों का कैरेक्टर यहाँ पर नॉर्मल हो जाएगा। मतलब तीन लेवल तक होता है, चौथी बार करने पर आपका जो कैरेक्टर है वो नॉर्मल हो जाएगा, पूरा गेम नॉर्मल तरीके से चलने लगेगा। इसके बाद भाई जो अगला चीट कोड है वो है स्काई फॉल का। स्काई फॉल है वन वन टू जीरो। ये वाला चीट कोड लगाने से पहले आप लोग ना इन्फिनिटी हेल्थ का चीट कोड जरूर लगा कर रखिएगा, नहीं तो आप मर जाएंगे। डबल वन टू जीरो जैसे ही आप लोग डायल करोगे तो देखो भाई आप लोग आसमान से नीचे गिरोगे तुरंत ही भाई बहुत ज़्यादा ऊपर से, देखो इतने ऊपर से कि कैरेक्टर की भाई चटनी ही बन जाएगी पूरी तरीके से। पर हमें कुछ नहीं होगा क्योंकि हमने इनफाइनाइट कोड का मतलब इनफाइनाइट हेल्थ का चीट कोड लगा रखा है। इसके बाद भाई यहाँ पर जैसे ही आप लोग अगला चीट कोड डायल करोगे तो बहुत सारे ज़ॉम्बी आ जाएंगे। तो उसका क्या चीट कोड है, उसका चीट कोड है ट्वेंटी थर्टी। ट्वेंटी थर्टी जैसे ही आप लोग डायल करोगे वैसे ही आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज़ देखने को मिल जाएंगे। देखो भाई, और ये ज़ॉम्बी आपको आकर मार सकते हैं और आप भी इन्हें मार सकते हो। और इनको जो है डीएक्टिवेट करने का जो चीट कोड होता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, वो है ट्वेंटी फोर्टी। जैसे ही आप ट्वेंटी फोर्टी डायल करोगे वैसे ही यहाँ पर ज़ॉम्बीज डीएक्टिवेट होना शुरू हो जाएंगे, पर एक साथ शायद ना हो सारे, तो धीरे धीरे करके वो डीएक्टिवेट होंगे, पर आप इन्हें मार सकते हैं जब तक के लिए। जैसे देखो भाई ये सारे के सारे मेरा पीछा करने लगे हैं, और भाई ये अंधाधुंध देखो भाई अब बहुत सारे इकट्ठे हो जाएंगे यहाँ पर और केवल और केवल मेरा ही पीछा करेंगे। और इनको आप लोग भाई इस तरीके से गन से ठोक भी सकते हो। इसके बाद जो अगला चीट कोड है वो है अपना मून ग्रेविटी का। मून ग्रेविटी का चीट कोड है, इससे आपको क्या करना है वो भी बताऊंगा, लेकिन पहले उसका चीट कोड तो जान लो भाई। इसका चीट कोड होता है seven one one two. Seven one one two जैसे ही आप डायल करोगे वैसे ही मून ग्रेविटी हो जाएगी। मून ग्रेविटी का मतलब क्या है भाई, ग्रेविटी लो हो जाएगी और आप लोग भाई हवा में कूद सकते हो, मतलब कूदोगे तो ऐसा लगेगा कि हवा में उड़ रहे हो। तो यहाँ पर मैं हॉर्स मंगा लिया हूँ। देखो हॉर्स मंगा कर जैसे ही इसके ऊपर हम लोग चढ़ेंगे और चलाएंगे ना भाई, ये जो है कुछ देर चलने के बाद हवा में उड़ने लगेगा। देखो उड़ क्यों नहीं रहा भाई, मून ग्रेविटी तो लग रखी है भाई, पता नहीं ऐसा क्या हो रहा है। एक मिनट फिर से बैठते हैं इसके ऊपर। भाई इसको हवा में तो उड़ना चाहिए, ये उड़ता भी है यार, मैंने कई बार उड़ाया है।
पता नहीं क्यों ये मून ग्रेविटी का वर्क नहीं कर रहा भाई, यार लगाया तो मैंने, चलो कोई नहीं, कभी कभी हो सकता है ग्लिच भी आ जाता है अपने गेम में। पर ये मून ग्रेविटी का चीट कोड है सेवन वन वन टू, आप डायल करके भाई हवा में उड़ सकते हो आराम से, वो भी अपने घोड़े सहित। अभी इसके बाद जो अगला चीट कोड है वो मैं आपको बता देता हूँ। अगला चीट कोड क्या है? अगला चीट कोड है ज़ीरो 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 ज़ीरो, यानी कि पाँच बार ज़ीरो आप जैसे ही डायल करोगे आप ऑटोमेटिक यहाँ पर मर जाओगे। मतलब चाहे इनफाइनाइट हेल्थ का चीट कोड ही क्यों ना लगाओ भाई, पाँच बार ज़ीरो डायल करने पर आपका काम तमाम हो जाएगा, आपका काम ख़त्म हो जाएगा। देखो यहाँ पर जैसे ही मैंने डायल किया मेरा काम ख़त्म। तो इसके बाद जो आता है और कुछ मॉन्स्टर ट्रक्स के चीट कोड है वो है कि आप ज़ीरो लगा दो आगे, ज़ीरो थ्री हंड्रेड से यहाँ पर टार्जन मॉन्स्टर कार आ गई। जैसे ही मतलब कोई भी कार का जो चीट कोड है उसके आगे आप ज़ीरो लगा दो, बस वो मॉन्स्टर कार में बदल जाएगी। जैसे कि अपनी थार है उसका कोड होता है नाइनटी नाइनटी, तो यहाँ पर ज़ीरो नाइनटी नाइनटी जैसे आप डायल करोगे वैसे यहाँ पर मॉन्स्टर कार आ जाएगी। और भाई इसको आप लोग चला भी सकते हो, देखो इसके अंदर आप लोग ना बैठ सकते हो बहुत ही आराम से। वैसे आप यहाँ पर फॉर्चूनर का भी बना सकते हो। देखो जैसे मैंने ज़ीरो वन थाउजेंड डायल किया फॉर्चूनर आई थी। अबे कहाँ गई, कितनी ऊपर उछल गई भाई, खो गई क्या? चलो कोई नहीं, हम लोग थार चलाते हैं जब तक थार मॉन्स्टर कार। भाई देख रहे हो थार पहले से ही मॉन्स्टर है एक तरीके से देखा जाए तो, उसके बाद ऊपर से ये और मॉन्स्टर कार बन गई है। इससे आप भाई चला सकते हो, लोगों को कुचल सकते हो और लोगों की ब्रांडेड कार्स फरारी, लैम्बोर्गिनी और बुगाटी जैसी गाड़ियों को कुचल सकते हो अपने नीचे। तो ये रहा भाई सारे चीट कोड मैंने आपको बता दिया है। आज के लिए भाई इस वाली वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको भाई वीडियो बढ़िया लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, अगर आपको भाई इस गेम के कुछ मिथ्स वगैरह पता हो तो भाई उसे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसको ज़रूर पिक करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।